देखो फ्रेंड, मैं आज लोगों को आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बताऊंगी, बहुत ही अच्छी चीज़ है। और सबसे पहले कटोरी में आप लोगों को ऑयल लेना है। आप किसी भी प्रकार का ऑयल ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं, सरसों का ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने ये एवोन कंपनी का एलोवेरा का कोकोनट का मिक्सर ऑयल लिया है, बहुत ही अच्छा है। काफ़ी बार मैं लगा चुकी हूँ इसको और आप लोगों के सामने मैं इसी का दिखा रही हूँ। ये ऑयल लेके जितने हम हमारे बालों में लगता है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को बाउल में ये ऑयल ले लेना है और दो कैप्सूल इसके विटामिन ई के आप लोगों को मिक्स कर लेने हैं। अब इसको मैं कैंची से काट लूँगी और अब इसके ऑयल को आपके सामने मैं आप लोगों का कंप्लीट वीडियो दिखाऊंगी अच्छे से। आप ऐसे ही मेरी वीडियो में बने रहना। और विटामिन ई का कैप्सूल मैंने पिंच करके इसमें बाउल में ऑयल में मैंने मिक्स डाल दिया है और मिक्स करके मैं बालों में लगा के दिखाऊंगी। देखो कैंची से कट करके और पिंच करके ऑयल को, विटामिन ई के कैप्सूल के ऑयल को निकाल लिया है और इसको मिक्स करके आप लोगों को अभी मैं बालों में लगा के दिखाऊंगी। ऐसे मिक्स कर लेना है। विटामिन ई का कैप्सूल हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ऑयल में लगाने से ये बालों को बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र देता है, बालों में नमी बनाए रखता है और बहुत ही सिल्की और स्मूथ बनाता है। गाइस, अब बालों को अच्छे से कोम्ब करके, अब बालों को लंबा करके अच्छे से कोम्ब करके अब आपको ये रेमेडी बालों में स्कैल्प पे लगानी है। ऐसे फिंगर से ही बालों पे ये लगानी है, हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए, ताकि हमारे बालों पे किसी प्रकार की कोई दिक्कत भी ना आए और अच्छे से ऑयल मर्ज हो जाए। देखो अब आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ, ये अच्छे से स्कैल्प पे लगाते रहना है। बाल इतने स्मूथ और इतने शाइनिंग हो जाएंगे गाइज कि आप लोगों को काफ़ी अच्छा महसूस होएगा और जो भी आपके हेयर को देखेगा वो हर कोई मतलब बोलेगा आपको कि आपके बाल बहुत ही पहले से सुंदर और स्मूथ दिख रहे हैं। और आपको <clears throat> बालों में एक्स्ट्रा केराटिन भी बालों में मिल जाएगा, इससे बाल हमारे ख़राब भी नहीं होएंगे और बहुत ही स्मूथ और शाइनिंग हो जाएगी बालों में। देखो स्कैल्प से थोड़ा थोड़ा करके और मांग निकालते हुए बालों पे अच्छे से मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ पूरे कंप्लीट एयर पे। अब इस रेमेडी को मैंने लगा लिया है। इसमें कोकोनट ऑयल और विटामिन ई का कैप्सूल आप मिक्स करके लगा सकते हैं, सरसों के ऑयल में भी मिला करके लगा सकते हैं। आपको जैसे भी सूटेबल लगे वैसे ही लगा सकते हैं। बाल कितने मतलब बालों को ऑयल देते ही कितने स्मूथ और शाइनिंग हो गए हैं बाल। देखो गाइस कितने शाइनिंग दे रहे हैं हमारे बाल। कितने अच्छी रेमेडी है आप लोगों के लिए मैं लेके आई हूँ। नेक्स्ट वीडियो में भी आप उम्मीद करना कि इससे भी बढ़िया हेयर की मैं रेमेडी आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। ऐसे ही मेरी वीडियो लास्ट तक देखते रहना और कमेंट करना। अगर आपने जैसी भी मेरी वीडियो लगी है आप कमेंट ज़रूर करना। और अगर पहले हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना और लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ताकि और लोगों को भी सीखने को मिले। और ये रेमेडी बहुत ही अच्छी है गाइस बालों के लिए। बाल इतने स्मूथ और सॉफ्ट हो जाएँगे लगाते लगाते ही हमें काफ़ी अच्छा महसूस होएगा। फिंगर से ही हमें ऑयल को लगाना है। किसी भी प्रकार का ऑयल लगाते हैं, हल्के हल्के हाथों से फिंगर से ही बालों में लगाना है। मैंने दो से तीन बार पहले ही इसको लगा चुकी हूँ, मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला तो अब आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। जो भी रेमेडी मुझे अच्छी लगती है, पसंद आती है तो वही मैं आप लोगों के लिए ले आती हूँ, तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। देखो बालों की मेरी लेंथ भी पहले से बढ़ चुकी है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लगाती रहती हूँ। देखो हमारे बाल कितने स्मूथ और सॉफ्ट हो गए हैं गाइस, बहुत ही अच्छे और सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैंने वॉश करके अपने बालों को आप लोगों के लिए को दिखाने के लिए लेकर के आई हूँ। कितने शाइनिंग और सॉफ्ट हो गए हैं बालों में, अच्छा सिल्की और सॉफ्टनेस आ जाता है। ऐसी रेमेडी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हमारे चैनल पे। अगर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए बना कर लाऊंगी। तब तक उम्मीद करती हूँ हमारे चैनल पे यूं ही बने रहना और आप के लिए बहुत ही अच्छी जल्दी वीडियो लेकर के आते हैं। देखो इतने अच्छे बाल हो गए हैं गाइस, स्मूथ और सॉफ्ट। मैंने आपको बताया था कि दो बार पहले लगा चुकी हूँ मैं, मुझे अच्छा रिजल्ट मिला, आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। कोई ना कोई अच्छी रेमेडी बनती है तभी मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ जाती हूँ। कुछ ना कुछ हमारे एयर में लगाने से घर की चीज़ें बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं, इनका कोई नुकसान नहीं होता। और ये होम्योपैथिक होती हैं, बहुत ही अच्छी होती हैं, नेचुरल होती हैं। ये चीज़ें बहुत ही अच्छी होती हैं गाइस हमारे लिए।